हेई गाइस वालकम टो सिक्षार्ट आज अपके लिए हम लेकर आए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो क्योंकि इससे आपके दिवाले सेलिब्रेशन्स दो गुने होने वाले हैं आप लोगों ने एक्जाम्स दे ही दियोंगे ये एक्जाम स्टार्ट होगे दोस्तों 28 ऑफ 2018 से 28 ऑक्टूबर और 31 ऑक्टूबर को जीकी के पेपर थे दोस्तों और उसके अलावा बाकी डेज में सब्जेक के पेपर थे तो डेफिनिटली आप लोगों ने बहुत अच्छी प्रप्रेशन कियोंगी और अच्छे से एक्जाम दियोंगे तो आप यहां पर इनलाइसिस आपको प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि हम आपकी लिए ऐसे ही बहुत इंपॉर्टन वीडियो लेकर आरे साथ में हम सिलेबस के भी कंटेंट वाइस भी हम बहुत अच्छा मट्यरे प्रवाइड कर वाइड कर वाइड कर आपको तो प्लीज हमारा अपना एकन प्रेस कीजिये का तो आ इस क्या अपना पैपर आलाइसिस हमारा यह ए एग्जाम यह 28th और 31st और सब्सक्राइब कर ने इस को पूरे 500 मार्क्व गापर दोस्तों पहला पेपर जी कि का पेपर था पहला भी पर जी कि का पर इसमें 100 कोशन साहे ज्यों के 20 को अर् वाअन वा किया था अभ हम अनलाइस कव पेपर को कि कर लेवल क्या यवाल BLACKicted हमारे पेपर में क्याक्राइड याए थे रजिस्तान एगाती साइक 2021 नपल्जी opaque वह था 28 और 31 को और 31 अक्टूबर को अगर जो सम्झी की बात करें राजस्तान जी के तो दोनों ही डेज में 28 अक्टूबर को भी और 31 अक्टूबर को भी काफी जी से मॉडरेट आई थी दैट मिंस कुछ कोश्चन काफी एजी थे जो देखते ही सॉल हो रहे थे जैसे की कला जी वाला कॉश्चन थे और कुछ कोश्चन थोड़े मॉडरेट जिने हर को इस सॉल नहीं कर सकता था उनके लिए थोड़ा आपको प्रप्रेशन की और यहाप ही पड़ा था थे इस अविने बोलेगे कि लोगों कि टी रिली क कर लिया तो साइक्टो जी का पेपर आठायस को भी और आठा़ियस और एगारश को यह पार यह वी रहा था ऑलिटी कश्तों डोस्तों पॉच्चन बातों करें रहतों बहुत बहुत भट डिफिकलत अठाइस को बहुत डिफिकल्ट था और 31 को बहुत डिफिकल यह फाइटी बहुत इंद पौलिटी ऐसे हैं ऐसे इक हैं तो कहुत भी अन्टे fights काम यह को नी सीर्फिकल्ट हैं तो मिले हैं तो जो किताने हैं आती books का फ्तिकर्टन के ऊछेwegen मतलब कि इससे cut off पे सिद्ध इसर पड़ेगा इसे selection पे आपका असर नहीं पड़ेगा आपके पॉजिटीव बाते सिर्फ cut off पे अंदर पड़ेगा इससे cut off कम हो जाईगी लिकिन अपकर selection शर्प को पहलेगा क्योंकि अगर आपको quality नहीं आई अपकी लोगों को भी questions नहीं आ कर दोस्तों काफी ठीक था कोश्शन ते गरंड के बहुत ज़्या हम इन दिफिकल्ट नहीं हम बात करें दोस्तों टुंटीएट वाले पेपर में पॉर्शन काफी कम था जब की थार्टी फाले में एकनोमिक्स काफी ज्यादा कोश्शन आया था ो ओवरॉल हम पेपर फॉर्स यदिजी के पेपर को बॉल सकते हैं कि यह ओवरॉल मॉडरेट से डिफिकल्ट रहा है तो अगर आपने इस पेपर में प्रेंगे अगर आपने ऐस फिफ्टी कोश्शन सही कर दिये 50 कोश्शन जिए 50 कोश्शन बहुत बढ़ी बात है तो उस्तों प्रपीजी निक आपने यूजी किया 11, 12 आपने स्टडी किया तो उसी सबसे बना सब्जेक इस च्ट्रॉंग हो जाता है लिए बना इस च्लांक्स नहीं रहता है हमारा एक सब्जेक बेपर में इस च्ट्रॉंग होता है तो इस डेफिनिटीली धूसरा वीग पोश्य प्रफि अगर आपके 50 questions बन गए तो आप बहुत अच्छी जगह आप बहुत बेस्ट जगह आपको अपर average आप अपने आपको माल सकते हैं अगर आपके 50 questions आपके GK के पेपर में बन रहे हैं 50 questions का मतला होता है दोस्तो 100 marks अगर 100 marks आपके बन रहे हैं तो आप अपर average position में हैं क्योंकि quality, current, economics, miscellaneous questions अतने easy नहीं थे और पॉलिटी में तो आपके सकते हैं माक्स गेन करना impossible task जैसा अगर आपने कुछ गैस काम गैस लगाया तो एक वो कालग सीन है जो कि हमेशा सही नहीं होता है तो इस तरह के से हमनी पेपर फर्स कैनल इसस देख लिया है तो अगर आपके 50 questions सही ब एक क्यारी कर रहा था तो माक्स दोस्तों फ़स्ट पेपर में भी थी और इसें प्राइपर में था नियुक्टी इंगेटिव मार्गिंग बहुत इंग इंच व्यांच फेक्टर हों कि इसे कुट अपक्टों कर देरेक्ट कम हो जाती है सबजेग की दोस्तों सभी ये अनलाइसस करेंगे मांद्स कटफ के बारे में काफी ज 대해 करदा धिक के अदे की कुछत Cancer में काफी जाता है कि मांद्स कटफ कं दों इंजक्ली अधि कंदे किर आफ जा तो इस भार वी वही कंद दूस् constitu ta वही रिजन सेम है दोस्तो GK का पेपर जो है वो पूरा समिकरंट को चेंज करने वाला है और वो सभी की कट अफ को डाउन करने वाला है जेनरल की हम बात करें दोस्तो तो पिछली बार जेनरल से मैट सी कट अफ गए थी दोस्तो 255.36 मेल और फिमेल दोनों के लिए सेम कट अफ गए थी दोस्तो 255.36 तो इस बार जिसे की हमने पेपर देखा है मैट का पेपर काफी अच्छा आया है पूरे 150 कोश्चिन काफी अच्छे लेवल के थे कुछ इजी भी थे कुछ डिफिकल्ट कोश्चिन भी थे मोडरेट पेपर मैट का था दोस्तो और जीके का पेपर दो था ही दोस्तो काफी टिफिकल्ट तो इस बार अगर थोड़ा मार्क्स कम करके चले तो 240 तक कट अफ जाने की पूरी-पूरी समभावना है अगर आप जेनरल के टिगरी से बिलाउग करते हैं और आपकी 240 मार्क्स आ रहे हैं आप सिलेक्ट होने के पूरे-पूरे चांसे है मैट सपजेक्ट में आज जाए दोस्तो अगर हम बात करें जनरल-टियस्पी की तो पिसली बार गैती 162 दाट मेंज इस बार 150 पर मी संट होने के पूरे-पूरे चंसे हैं ऐसी कि दोस्तों अगर हम बात करें तो पिसली बार मैस की कटफ गए 202.25 दैट मेंस कि इस बार अगर आप लोगों के 190 तक भी मार्क्स आ रहे हैं क्योंकि अल्रेडी कम जाती है और इस वार जो थोड़ा 10-15 माक्स कांतर आने वाला इस अकॉर्डिंग काफी कम कटफ जाने वाली है स्ट की दोस्तों अगर हम बात करें तो 186 पिसली बार कटफ गई है तो इस बार 170 तक भी आपके स्लेक्ट होने के चांसे हैं स्ट्य ट्य टैस्प दोस्तों हम बात करें तो इस बार यह काटो कम करें तो इस बार यह मांनस में ही रहने की संभावना है आप फिजिकली हेंडिकाप से बिलॉग करते हैं तो पिछली बार 177 कट अफ गई तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूलिएगा सब्सक्राइब कीजिए हमारे चनल को साथ में बैल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको आपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए थांगे समाच